मुखी मंत्री विष्ण देव साई और उप मुखी मंत्री विजद शर्मा नक्सली मुठ भेड में घायल जवानों से मलकात करने रईवार की सुबह रायपूर इस्थित राम पुरिष्ण अस्पताल पहुचे जहां उन्होंने घायल जवानों से बात कर डॉक्टरों को बहतर इलाज के रहे निर्देशित किया घायल जवान से मलकात करने के बाद मुखी मंत्री उश्देव साय ने कहा कि नारायनपूर जिले में कल हुई मुठ भेड में एक जवान कांस्टेबल नितेस एकका की जान चरी गई उसी मुठ भेड में तो अन्य जवान घायल हो गए थे मैं उन दोनों जवानों से मिला घायल अवस्था में भी हमारे जवानों के हौसले बुलंद है हमने डॉक्टरों को उनके बैतर से बैतर इलाज के निर्देश दिये हैं घायल जवानों के शिग्र स्वस्त होने की कामना उन होने की हमारे मोतिलाल साहुजी विधायक सद्धानजली देकर आये हैं और कल कही मुडभेड में दो जवान घैल हुए थे अभी एक पहलास नेताम से मिले हैं उनको पेट में गोली लगी थी और अभी ठीक हैं बात्चित कर रहे हैं और एक दूसरे वह भी नेताम थे वह उप्रेशन थे अपरेशन उनका हो रहा है वह भी स्वस्थ हो जाएंगे भगवान से प्रात्रा है कि सीघरों स्वासलात हो और नितिय सिक्का को सद्धली अर्पित करते हैं उनके आत्मा को भगवान सांती दे और उनके सोक संत्व परिवार को इस गहन सोक को सहने की सक्थी बजान करें जो गहल विनों के परिजनों से मुलागा है हाँ एक विजापूर में कुल दिन पहले बलास्थ हो था और वो भी यहां पर एड्मिट है उनके परिजन से मिले और वो पेसेंट से भी मिले